हैं। देखिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति बायोफ्यूल पॉलिसी लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य बना है? कौन सा राज्य? राजस्थान। राजस्थान सरकार जो है अब तेल बीजों के उत्पादन पे ज़्यादा अपना फोकस करेगी। साथ ही ईंधन और ऊर्जा संसाधनों के क्षेत्र में प्रोग्रेस करने के लिए राजस्थान सरकार उदयपुर में केंद्र की स्थापना भी करेगी। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? राजस्थान है। जॉन शंकर मंगलम जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित हैं? जॉन शंकर मंगलम देखिए जिनका हाल ही में निधन हो गया, Indian Film and Television Institute FTII Pune के पूर्व निदेशक रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए किस क्षेत्र से संबंधित है ये? फ़िल्म जगत से संबंधित है। ब्रिटेन फ्रांस चैनल तैरकर पार करने वाले एशिया के पहले व्यक्ति हैं। कौन है? प्रभात कोहली। प्रभात कोहली ने ब्रिटेन फ्रांस चैनल को तैरकर पार कर लिया है। प्रभात की उम्र 19 वर्ष है और 6 घंटे चौपन मिनट में 25 किलोमीटर की दूरी प्रभात ने तैरकर पार की। ध्यान रखिएगा साथ ही प्रभात कोहली ने 16 वर्ष की उम्र में ही इंग्लिश चैनल को तैरकर पार कर रखा है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। 2017 उत्कृष्ट सांसद के रूप में किसे चुना गया है? तो फ्रेंड्स हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 2013 से लेकर 2017 तक की अवधि के बीच में पाँच सांसदों को सर्वश्रेष्ठ सांसद पुरस्कार से सम्मानित किया है, जिसमें 2017 का सर्वश्रेष्ठ सांसद पुरस्कार किसे मिला है? भर्तृहरि महताब को दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, चौदहवें विश्व कप महिला हॉकी का खिताब किसने जीता है? किसने जीता है? नीदरलैंड ने जीता है। नीदरलैंड ने आठवीं बार महिला हॉकी विश्व कप का खिताब जीता है। फाइनल में नीदरलैंड ने आयरलैंड को पराजित करा है। और ध्यान रखिएगा, भारत इस प्रतियोगिता में कौन से स्थान पर आए? आठवें स्थान पर आए। हाल ही में सरकार ने पाँच करोड़ परिवारों को मुफ़्त रसोई गैस कनेक्शन देने के लक्ष्य को 2019 की बजाय अगस्त 2018 में पूरा कर लिया। यह लक्ष्य किस योजना के तहत पाया गया? तो फ्रेंड्स, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है उसके तहत पाँच करोड़ गरीब परिवारों को मुफ़्त रसोई गैस कनेक्शन मुहैया कराने का लक्ष्य लिया गया था। इस लक्ष्य को नौ महीने पहले अगस्त 2018 में ही हासिल कर लिया गया। तो कौन सी योजना के तहत? उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। बी आंसर यहाँ पर सही होगा। इसमें ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो थी वो 2016 में शुरू हुई थी। कहाँ से? उत्तर प्रदेश से। ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। हाल ही में किसे जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुना गया है? किसे चुना गया है? गीता मित्तल को। न्यायमूर्ति गीता मित्तल को जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। निम्न में से किसे चौबीसवें राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? शांति को बढ़ावा देने के प्रयास से इस साल के राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल गोपाल कृष्ण गांधी को यह पुरस्कार दिया गया है। पहला नेपाल इंडिया थिंक टैंक शिखर सम्मेलन 2018 किस स्थान पर आयोजित हुआ है? किस स्थान पर आयोजित हुआ है? काठमांडू में।
इसका उद्देश्य क्या था? भारत और नेपाल के बीच में द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना इसका मुख्य उद्देश्य था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर का किस राज्य से सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? किस राज्य से? ओडिशा के अब्दुल कलाम द्वीप से इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन डीआरडीओ ने सुपरसोनिक इंटरसेप्टर मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हॉर्न not okay जागरूकता अभियान और शोर नहीं मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने? हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने शोर नहीं मोबाइल ऐप और हॉर्न not okay जागरूकता अभियान शुरू किया है। इस जागरूकता अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या है? बढ़ते हुए ध्वनि प्रदूषण पर रोक लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में एमरसन मननगागवा को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से निर्वाचित किया गया है? किस देश के राष्ट्रपति के रूप में? जिम्बाब्वे। सी आंसर यहाँ पर सही होगा। देखिए नेक्स्ट है, संसद ने आपराधिक कानून संशोधन विधेयक 2018 पारित किया। यह कानून कितने साल से कम उम्र की लड़कियों से बलात्कार करने वालों के लिए सख्त सजा सुनिश्चित करता है? तो हाल ही में देखिए संसद में आपराधिक कानून संशोधन विधेयक पारित हुआ है और इस कानून के तहत 12 साल से कम उम्र की बच्चों से दुष्कर्म के दोषियों को मौत की सजा का प्रावधान है। तो कितने वर्ष? 12 वर्ष। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। किस भारतीय गोल्फर ने फिजी इंटरनेशनल गोल्फ 2018 का खिताब जीता है? किसने जीता है? गगनजीत भुल्लर ने। भारतीय गोल्फर गगनजीत भुल्लर ने फिजी इंटरनेशनल गोल्फ 2018 का खिताब जीता है। इसी के साथ यह उनका दसवां इंटरनेशनल खिताब है। किस राज्य ने ग्रामीण स्वच्छता अभियान स्वच्छ मेव जयते लॉन्च किया है? किसने लॉन्च किया है? कर्नाटक सरकार ने। स्वच्छता की जागरूकता के लिए ग्रामीण इलाकों में एक अभियान स्वच्छ मेव जयते लॉन्च किया है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस प्रदेश की सरकार ने 14 अगस्त को शहीद सम्मान दिवस के रूप में मनाया है? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शहीदों की याद में 14 अगस्त के दिन को शहीद सम्मान दिवस के रूप में मनाया है। तो मध्य प्रदेश सरकार ने इसे मनाया है। किस भारतीय गणितज्ञ को प्रतिष्ठित 2018 फील्ड्स मेडल मिला है? भारतीय मूल के अक्षय वेंकटेश को नोबल ऑफ मैथमेटिक्स की फील्ड में गोल्ड मेडल हासिल हुआ है। तो कौन है? अक्षय वेंकटेश। ए आंसर यहाँ पर सही होगा। निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 3 अगस्त 2018 को मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना शुरू की है? किस राज्य सरकार ने चालू करी है? बिहार सरकार ने। ध्यान रखिएगा, बिहार में महिलाओं को सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक तौर पर मजबूत करने के लिए, सशक्त करने के लिए नीतीश कुमार सरकार ने मुख्यमंत्री कन्या उत्थान कार्यक्रम शुरू किया है। तो किससे संबंधित है ये? बिहार से संबंधित है। देखिए, बांदीपुर टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा है, तो ध्यान रखिएगा कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। 1973 में एक टाइगर रिजर्व के रूप में इसकी स्थापना हुई थी, बांदीपुर टाइगर रिजर्व।
लोकसभा ने 2 अगस्त 2018 को 123वां संविधान संशोधन विधेयक पारित कर दिया। यह विधेयक संबंध है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक संविधान संशोधन किससे संबंधित था? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिलाने से। तो हाल ही में उसे संसद में पास कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिलाने से। सी आंसर यहाँ पर सही होगा। दुनिया के पहले थर्मल बैटरी संयंत्र का अनावरण हाल ही में किस राज्य सरकार ने किया है? किस राज्य सरकार ने किया है? आंध्र प्रदेश सरकार ने। इसका उद्देश्य क्या है? नवीन ऊर्जा भंडारण व्यवस्थाओं का निर्माण करना। थर्मल बैटरी संयंत्र किससे संबंधित है? आंध्र प्रदेश से। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। एम करुणानिधि का निधन हो गया, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे वो? तमिलनाडु के। ध्यान रखिएगा, एम करुणानिधि नाटककार और पटकथा लेखक के रूप में जाने जाते थे। करुणानिधि पाँच बार तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य कर चुके हैं। हाल ही में हरिवंश नारायण सिंह को राज्यसभा के उपाध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया, वह किस राजनीतिक पार्टी से संबंध रखते हैं? तो सांसद हरिवंश नारायण सिंह को राज्यसभा के उपाध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया गया, वह किस पार्टी से संबंधित हैं? जेडीयू से। हाल ही में किस देश ने अपने पहले हाइपरसोनिक विमान का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? किसने करा है? चाइना ने। चीन ने अपना पहला अत्याधुनिक हाइपरसोनिक विमान का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। हाइपरसोनिक विमान देखिए उन विमानों को कहते हैं जो ध्वनि के वेग से भी तेज गति से उड़ सकते हैं। यह चीन का पहला हाइपरसोनिक विमान है। तो हाइपरसोनिक विमान का सफल परीक्षण हाल ही में किसने कराया है? चाइना ने कराया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। विश्व जैव ईंधन दिवस किस दिन मनाया जाता है? किस दिन मनाया जाता है? 10 अगस्त को मनाया जाता है विश्व जैव ईंधन दिवस। इस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में दस हजार करोड़ रुपए की लागत से 12 बायोफ्यूल रिफाइनरी लगाने की घोषणा की है। कितनी करी है दोस्तों? 12। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी से संबंधित है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने दस हजार करोड़ रुपए की लागत से देश में कितने आधुनिक जैव ईंधन रिफाइनरी स्थापित करने की घोषणा की है? कितने रिफाइनरी? 12 रिफाइनरी। भारत के राष्ट्रपति ने किस जगह पर 10 अगस्त 2018 को एक जिला एक उत्पाद one district one production ODOP योजना का शुभारंभ किया है? किस जगह पर? उत्तर प्रदेश में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उत्तर प्रदेश सरकार की एक जिला एक उत्पाद योजना लॉन्च की है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? हर जिले में उद्योग को बढ़ावा देना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। ओके, किस देश ने under twenty Kotif cup football tournament 2018 का खिताब जीता है? किसने जीता है? भारत ने। भारत की अंडर ट्वेंटी फुटबॉल टीम ने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हुए छह बार की विश्व चैंपियन टीम अर्जेंटीना को फाइनल में हराकर यह खिताब जीता है। किसने जीता है? भारत ने। यूनेस्को ने world network of biosphere reserve W की सूची में कंचनजंगा रिजर्व को शामिल कर लिया। यह रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? कंचनजंगा रिजर्व जो है वो कहाँ पर स्थित है? सिक्किम में स्थित है। ठीक है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, कंचनजंगा इस सूची में शामिल होने वाला भारत का ग्यारहवां बायोस्फीयर रिजर्व है। देश के 18 बायोस्फीयर में से 11 को डब्ल्यू की सूची में शामिल किया जा चुका है। कितने को? 11 को। देखिए नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। क्रिकेट इतिहास में 1000 टेस्ट मैच खेलने वाली एकमात्र टीम है। कौन है? इंग्लैंड है। इंग्लैंड ने अपना पहला जो टेस्ट मैच खेला था वो कब खेला था? अठारह में खेला था ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट। सेकंड नंबर पर आता है ऑस्ट्रेलिया और तीसरे नंबर पर आता है वेस्ट इंडीज। भारत जो है सबसे अधिक टेस्ट मैच खेलने की सूची में चौथे स्थान पर आता है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में किसे राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? रेखा शर्मा को। देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रीय महिला आयोग जो है एक संवैधानिक बॉडी है। इसकी स्थापना राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। महिलाओं के अधिकारों की रक्षा करने वाला यह देश का सर्वोच्च संगठन है, राष्ट्रीय महिला आयोग। मसानजोर बाँध को लेकर हाल ही में किन दो राज्यों के बीच में विवाद चल रहा है? किन दो राज्यों के बीच में विवाद चल रहा है? झारखंड और पश्चिम बंगाल। ध्यान रखिएगा, बाँध की दीवारों को कलर करने हेतु ये विवाद देखने को मिल रहा है। सेलुलर ऑपरेटर कंपनी आइडिया का हाल ही में किस कंपनी के साथ में विलय हुआ है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइडिया का किस कंपनी के साथ में विलय हुआ है? वोडाफोन इंडिया के साथ में विलय हुआ है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? देखिए, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है। 2018 अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम क्या थी? युवाओं के लिए सुरक्षित स्थान। ध्यान रखिएगा। देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार विजेता वी एस नायपाल का निधन हो गया। निम्न में से कौन सी रचना उनकी नहीं है? देखिए, वी एस नायपाल प्रसिद्ध अंग्रेजी साहित्यकार थे। 1971 में इनको बुकर प्राइज मिला था और 2001 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था साहित्य के क्षेत्र में। तो अगर इनकी प्रमुख रचनाओं की बात करते हैं तो a house for mister Biswas, magic seeds, a bend in the river, ये तीनों इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। फ्लड ऑफ फायर जो है इनकी रचना नहीं है, तो यहाँ पर डी आंसर सही होगा। केरल के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बचाव कार्य हेतु भारतीय सेना ने कौन सा अभियान शुरू किया था? तो फ्रेंड्स, आप सभी को पता ही है, केरल में हाल ही में बहुत ज़्यादा वर्षा के कारण बाढ़ आ गई थी। यह केरल में 100 सालों में आई सबसे विराल बाढ़ थी। तबाही के चलते तीन सौ तिहत्तर से ज़्यादा लोग मारे गए और लगभग ढाई लाख लोग जो थे उनको अपने घरों से पलायन करना पड़ा, घर छोड़ना पड़ा। भारतीय सेना ने ऑपरेशन सहयोग के तहत बाढ़ प्रभावित केरल में लोगों को बचाने का काम करा। तो किस ऑपरेशन के तहत? ऑपरेशन सहयोग। यहाँ पर सी आंसर बिल्कुल सही होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं।
भारतीय रेलवे के 2018 स्वच्छता सर्वेक्षण के अनुसार निम्न में से कौन सा ए वन श्रेणी का सबसे साफ़ स्टेशन है? तो हाल ही में रेल मंत्री पीयूष गोयल ने भारतीय रेल के ए वन और ए श्रेणी के 400 से ज़्यादा स्टेशनों की स्वच्छता सर्वे रैंकिंग जारी की है, जिसमें जोधपुर जो है ए वन श्रेणी का सबसे साफ़ स्टेशन है। यहाँ पर सी आंसर सही होगा। पिछले साल विशाखापट्टनम जो था वो पहले स्थान पर था, उसका स्थान किसने ले लिया है? जोधपुर ने ले लिया है। हाल ही में बलराम जी दास टंडन का निधन हो गया, वे किस राज्य के वर्तमान राज्यपाल के रूप में कार्यरत थे? बलराम जी दास टंडन छत्तीसगढ़ के वर्तमान राज्यपाल के रूप में कार्यरत थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया। हाल ही में नीति आयोग ने उभरते हुए स्टार्टअप के लिए कौन सी प्रतियोगिता शुरू की है? तो नीति आयोग ने देश भर में उभरते बिज़नेस आइडिया को बढ़ावा देने हेतु पिच टू मूव नामक एक प्रतियोगिता शुरू की है। इसका उद्देश्य क्या है? बेहतर स्टार्टअप की पहचान करना और उनके लिए फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करना। तो कौन सी प्रतियोगिता शुरू करी है? पिच टू मूव। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के दिन किस राज्य सरकार ने आँख देखभाल योजना कांति वेलुगु शुरू की है? किस राज्य सरकार ने? तेलंगाना राज्य सरकार ने। तेलंगाना राज्य सरकार ने बहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर दो योजनाएँ शुरू की हैं, एक कांति वेलुगु योजना और रेतु बीमा। कांति वेलुगु योजना के अंतर्गत करोड़ों लोगों की आँखों की जाँच की जाएगी और जरूरतमंदों को दवाइयाँ भी प्रोवाइड की जाएगी। रेतु बीमा योजना के अंतर्गत सरकार जो है हर किसान को पाँच लाख रुपए का बीमा कवर प्रोवाइड करेगी। तो ये दोनों योजना जो है तेलंगाना सरकार ने बहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर शुरू की है। नेक्स्ट है junior NBA world basketball championship 2018 में किस भारतीय खिलाड़ी ने कम्युनिटी अवार्ड जीता है? किसने जीता है? बेंगलुरु की सुनिष्का कार्तिक ने। इन्होंने पूल गेम्स में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सर्वाधिक 17 अंक के साथ शीर्ष स्कोर किया था, जिसकी वजह से इन्हें कम्युनिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में 9 अगस्त को किस आंदोलन की छिहत्तरवीं वर्षगांठ के रूप में मनाई गई? तो फ्रेंड्स 1942 में 9 अगस्त के दिन ही अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर मजबूर करने के लिए महात्मा गांधी ने सभी देशवासियों को करो या मरो का नारा दिया था। तो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी वहाँ से। तो उसकी छिहत्तरवीं वर्षगांठ अभी 9 अगस्त 2018 को मनाई गई, ये भी ध्यान रखिएगा। हाल ही में 15 अगस्त 2018 को कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? कौन सा मनाया गया? बहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कितनी बार प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी? देखिए फ्रेंड्स, हाल ही में अभी पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का देहांत हो गया। उनसे संबंधित एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए सारे पॉइंट्स हम डिस्कस कर लेते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म कब हुआ था? 1924 में इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में। और इनका देहांत कब हुआ? 16 अगस्त 2018 को इनका देहांत हुआ है। अटल बिहारी वाजपेयी एक हिंदी कवि और वक्ता के रूप में जाने जाते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी भारत के दसवें प्रधानमंत्री थे। कौन से थे? दसवें प्रधानमंत्री। अपने पूरे जीवन काल में उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में तीन बार शपथ ली है। कितनी बार दोस्तों? तीन बार।
पहली बार 1996 में उन्होंने शपथ ली थी और 13 दिन के लिए भारत के प्रधानमंत्री बने थे। फिर उनकी सत्ता गिर गई थी। उसके बाद में तेरह महीने के लिए प्रधानमंत्री बने और सबसे अंतिम बार साढ़े चार साल के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री पद संभाला था। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, इन्हें पद्म विभूषण और भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ओके? तो क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है वो कि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कितनी बार प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली थी? कितनी बार ली थी? तीन बार। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार प्रधानमंत्री कब बने थे? कब बने थे? 1996 में पहली बार प्रधानमंत्री बने थे। तेरह दिन उनकी सरकार चली थी, उसके बाद में उनकी सरकार गिर गई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। पाकिस्तान के बाईसवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है, किसने ली है? इमरान खान ने। ध्यान रखिएगा, इमरान खान जो है किस पार्टी से संबंधित है? तहरीक इंसाफ पार्टी से संबंधित है इमरान खान। भारत ने सेफ अंडर 15 वुमेन चैंपियनशिप 2018 का खिताब किस टीम को हराकर जीता है? देखिए, सेफ का फुल फॉर्म होता है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। तो हाल ही में भारत ने पिछली बार की चैंपियन बांग्लादेश को फाइनल में हराकर यह खिताब अपने नाम कराए। तो यहाँ पर सी आंसर इसका सही होगा। ये प्रतियोगिता कहाँ पर आयोजित की गई थी? भूटान में। संयुक्त राष्ट्र के पूर्व महासचिव और नोबेल पुरस्कार विजेता कोफी अन्नान का हाल ही में निधन हो गया। वह किस देश के नागरिक थे? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बन सकता है। किस देश के नागरिक थे वे? घाना के। घाना में इनका जन्म हुआ था। 1997 से 2006 तक संयुक्त राष्ट्र के महासचिव पद पर इन्होंने काम कराए। एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखिएगा, कोफी अन्नान को वर्ष 2001 में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत ने किस एंटी टैंक रोधी मिसाइल का हाल ही में परीक्षण किया है? किस एंटी टैंक रोधी मिसाइल का परीक्षण किया है? हेलिना का। हेलिना क्या है? विश्व की अत्याधुनिक सुविधा से लैस एंटी टैंक मिसाइल है। और यह परीक्षण कहाँ किया गया? राजस्थान के पोखरण में। ओके, ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन का हाल ही में कहाँ पर आयोजन किया गया? कहाँ पर किया गया? मॉरिशस के पोर्ट लुइस में इसका आयोजन किया गया। और ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन की थीम क्या थी? विश्व हिंदी और भारतीय संस्कृति। ओके, तो यहाँ पर देखिए कहाँ पर आयोजन किया गया? पोर्ट लुइस में। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। ग्यारहवें विश्व हिंदी दिवस की थीम क्या थी? क्या थी दोस्तों थीम? विश्व हिंदी और भारतीय संस्कृति। सी आंसर यहाँ पर सही होगा। छत्तीसगढ़ सरकार ने अपनी प्रस्तावित राजधानी नया रायपुर का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा करी है? तो फ्रेंड्स क्या रखने की घोषणा करी है? पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर अटल नगर रखने की घोषणा करी है।
हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा हबनतोता बंदरगाह किस देश में स्थित है? कहाँ पर स्थित है? श्रीलंका में स्थित है हबनतोता बंदरगाह। श्रीलंका ने हबनतोता बंदरगाह में सत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी चीन की एक कंपनी को बेचने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर करें। तो हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा था तो ध्यान रखिएगा। ऑस्ट्रेलिया के तीसवें प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? किसे चुना गया है? स्कॉट मॉरिसन को। ऑस्ट्रेलिया के वित्त मंत्री स्कॉट मॉरिसन को ऑस्ट्रेलिया के तीसवें प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में सरकार ने ओ स्मार्ट स्कीम लॉन्च की है, यह योजना किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? सुनामी और तूफानों की चेतावनी प्रणाली से संबंधित है O smart scheme. D answer यहाँ पर सही होगा। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस 29 अगस्त को हर साल मनाया जाता है। राजस्थान की जवाई पुनर्भरण योजना का संबंध किस नदी से है? देखिए, यह योजना अभी काफ़ी न्यूज़ में रही। राजस्थान की मुख्यमंत्री ने जवाई बाँध पुनर्भरण योजना का काम जल्दी शुरू करने की घोषणा की है। इस परियोजना के तहत साबरमती बेसिन क्षेत्र में बाँध, सुरंगों और नहरों का निर्माण किया जाएगा। तो किस नदी से संबंधित है? साबरमती नदी से। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। दस करोड़ परिवारों को पाँच लाख रुपए सालाना स्वास्थ्य बीमा देने के लिए प्रधानमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस पर किस योजना की घोषणा की है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। प्रधानमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस के भाषण में जन आरोग्य योजना को 25 सितंबर से लागू करने का ऐलान किया है। इस योजना के तहत 10 करोड़ परिवारों को 5 लाख रुपए का सालाना स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा। चौदहवां काकड़ू सैन्य अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? देखिए, काकड़ू जो है ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा समुद्री सैन्य अभ्यास है। इस सैन्य अभ्यास में भारत और चीन समेत 27 देशों की नौसेनाएँ हिस्सा ले रही हैं। तो कहाँ पर आयोजित हो रहा है? ऑस्ट्रेलिया में। महादई नदी के जल की हिस्सेदारी को लेकर किन तीन राज्यों के बीच विवाद देखने को मिल रहा है? देखिए फ्रेंड्स, महादई नदी जो है वो गोवा में मंडोवी नदी के नाम से जानी जाती है, पर इसका उद्गम जो है वो कहाँ से होता है? कर्नाटक से होता है। तो कर्नाटक से बहती हुई ये गोवा में आती है और गोवा से अरब सागर में मिल जाती है। तो कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र के सीमावर्ती इलाके जो है वो महादई नदी पर निर्भर हैं, जिस वजह से सिंचाई कार्य हेतु जल विवाद तीनों राज्यों में देखने को मिल रहा है। तो कौन कौन से तीन राज्य हैं? कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में मोरांडी मोटरवे पुल के गिर जाने से कई लोगों की मृत्यु हो गई। यह पुल किस देश में स्थित है? इटली का मोरांडी ब्रिज जो है वो बारिश के चलते गिर गया, जिससे कई लोगों की मृत्यु हो गई और बहुत सारे लोग जो है वो घायल हो गए। तो मोरांडी मोटरवे पुल कहाँ पर स्थित है? इटली में स्थित है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने एशियाई खेलों में किस टीम को 26-0 से हराकर सर्वाधिक गोलों से पराजित करने का रिकॉर्ड स्थापित किया है? किस टीम को हराया था भारत ने? हांगकांग को।
हाल ही में भारत ने मैत्री नामक युद्ध अभ्यास किस देश के साथ संपन्न किया है? किस देश के साथ संपन्न किया है? थाईलैंड के साथ में। भारतीय सेना और रॉयल थाई सेना ने थाईलैंड में इस युद्ध अभ्यास को संपन्न किया है। आतंकवाद से निपटने के लिए दोनों देशों ने ये युद्ध अभ्यास किया है। तो मैत्री नामक युद्ध अभ्यास का संबंध किससे है? भारत और थाईलैंड से है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नो स्पिन आत्मकथा निम्न में से किस खिलाड़ी से संबंधित है? पूर्व ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर शेन वॉर्न की आत्मकथा है नो स्पिन। यह पुस्तक जो है अक्टूबर 2018 को प्रकाशित होगी, तो शेन वॉर्न से संबंधित है। विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 19 अगस्त को मनाया जाता है विश्व फोटोग्राफी दिवस। कुलदीप नायर जिनका हाल ही में निधन हो गया, निम्न में से कौन सी पुस्तक की रचना इनकी नहीं है? देखिए फ्रेंड्स, वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नायर का निधन हो गया। अपने जीवन काल में इन्होंने तकरीबन पंद्रह पुस्तकें लिखी हैं। उसमें से अगर प्रमुख प्रमुख अगर पुस्तकों की बात करते हैं तो beyond the lines, India the critical years, India after Nehru, the day looks old, ये इनकी कुछ प्रमुख रचनाएँ हैं। ध्यान रखिएगा, ट्रेन टू पाकिस्तान जो है वो कुलदीप नायर के द्वारा लिखी हुई पुस्तक नहीं है। ट्रेन टू पाकिस्तान को किसने लिखा है? खुशवंत सिंह ने लिखा है। तो यहाँ पर डी आंसर सही होगा। पुस्तक 281 एंड बियॉन्ड किस भारतीय क्रिकेटर की आत्मकथा है? किस भारतीय क्रिकेटर की आत्मकथा है? वीवीएस लक्ष्मण की। नवंबर 2018 को प्रकाशित की जाएगी 281 एंड बियॉन्ड। चौथा बिम्स्टेक सम्मेलन 30 अगस्त 2018 को कहां पर आयोजित हुआ? तो पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। चौथा बिम्स्टेक सम्मेलन जो है वो नेपाल काठमांडू में आयोजित किया गया और इस सम्मेलन की थीम क्या थी? शांतिपूर्ण, समृद्ध और स्थिर बंगाल की खाड़ी क्षेत्र का लक्ष्य, ये इस सम्मेलन की थीम थी। पुस्तक शक्ति से शांति के लेखक कौन है? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शक्ति से शांति के लेखक हैं अटल बिहारी वाजपेयी। हाल ही में भारत के सबसे प्रदूषित शहर के रूप में किस शहर को घोषित किया गया है? तो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार गुरुग्राम को सबसे प्रदूषित शहर के रूप में घोषित किया गया है। इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्क्लेव 2018 का आयोजन कहाँ पर किया गया? कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में। इस कार्यक्रम में 29 देशों ने पार्टिसिपेट किया। पर्यटन मंत्रालय हर दो वर्ष में एक बार इस कॉन्क्लेव का आयोजन करता है। भारत में बहुत सारे बौद्ध स्थल हैं। बौद्ध स्थलों की यात्राओं के लिए टूरिस्टों को प्रोत्साहित करना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हाल ही में अभी कहाँ पर आयोजित किया गया? नई दिल्ली में। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने 2018 के किस महीने को राष्ट्रीय पोषण मास के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने सितंबर महीने को राष्ट्रीय पोषण मास दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? देश में कुपोषण की समस्या को समाप्त करना इसका मुख्य उद्देश्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने किस चुनाव में नोटा के विकल्प को समाप्त कर दिया है? तो नोटा का विकल्प तो आप सभी को पता ही होगा। तो सुप्रीम कोर्ट का हाल ही में फैसला आया है कि राज्यसभा चुनाव में नोटा के विकल्प को समाप्त कर दिया गया है।
देखिए नेक्स्ट, भारतीय अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा शुरू चंद्रयान वन से डेटा का उपयोग कर कर किस अंतरिक्ष एजेंसी ने चंद्रमा पर बर्फ़ की उपस्थिति की पुष्टि की है? किस अंतरिक्ष एजेंसी ने? नासा ने। ध्यान रखिएगा, नासा के वैज्ञानिकों ने चंद्रयान वन अंतरिक्ष यान के डेटा का अध्ययन कर कर चंद्रमा पर बर्फ़ की उपस्थिति की पुष्टि की है। और ध्यान रखिएगा, चंद्रयान वन जो था, ये भारत का पहला चंद्र मिशन था। 2008 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य क्या था? चंद्रमा की सतह का अध्ययन करना और हीलियम की तलाश करना। ये चंद्रयान वन का उद्देश्य था। निम्न में से किसे जम्मू कश्मीर के गवर्नर के रूप में चुना गया है? तो हाल ही में अभी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सात राज्यों में नए राज्यपाल की नियुक्ति की है। उन्होंने संविधान के अनुच्छेद 156 का उपयोग कर कर सात राज्यों में नए राज्यपालों की नियुक्ति की है। ओके, तो जम्मू कश्मीर के गवर्नर के रूप में किसे चुना गया है? सत्यपाल मलिक को। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ऐतिहासिक महोत्सव एसला महापेराहेरा का संबंध किस देश से है? देखिए हाल ही में अभी श्रीलंका में आयोजित किया गया एसला महापेराहेरा, ये त्योहार श्रीलंका के सबसे बड़े बौद्ध त्योहारों में से एक है। फसलों की खेती के लिए बारिश प्राप्त करना इस त्योहार का मुख्य उद्देश्य है। हाल ही में खिलाड़ी अजीत वाडेकर का निधन हो गया, वह किस खेल से संबंध रखते थे? अजीत वाडेकर पूर्व भारतीय क्रिकेटर थे। भारतीय एक दिवसीय क्रिकेट टीम के पहले कप्तान रहे हैं अजीत वाडेकर, तो क्रिकेट से संबंधित हैं। निम्न में से किसे हरियाणा के नए गवर्नर के रूप में चुना गया है? किसे चुना गया है? सत्यदेव नारायण आर्य को। देखिए इसको याद करने की आपको ट्रिक बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर हरियाणा में हरी वर्ड हमने पकड़ा, हरी का संबंध किससे है? देव से है। तो यहाँ पर देखिए आपको एक ही ऑप्शन दिखेगा, सत्यदेव। तो इस तरीके से आप इजीली याद रख सकते हैं। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। रोजर्स कप 2018 टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? किस खिलाड़ी ने जीता है? वर्ल्ड नंबर वन टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने रोजर्स कप 2018 टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है। खिलाड़ी हकम सिंह भट्टल का हाल ही में निधन हो गया, वे किस खेल से संबंध रखते हैं? एशियन गेम्स में भारत को गोल्ड मेडल दिला चुके हैं हकम सिंह भट्टल। एथलेटिक्स में 1978 में पुरुषों की 20 किलोमीटर वॉक में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो इनका संबंध किस खेल से है? एथलेटिक्स से है। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने सूर्य को छूने हेतु पार्कर सौर जाँच मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? किसने लॉन्च किया है? नासा ने। सूरज के इतने करीब पहुँचने वाला यह अब तक का पहला यान होगा। पार्कर सोलर प्रोब सात साल तक सूर्य के इर्द गिर्द घूमेगा और इंफॉर्मेशन एकत्रित करेगा। तो ध्यान रखिएगा, पार्कर सौर जाँच मिशन का संबंध किससे है? नासा से है। अठारहवें एशियाई खेलों का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? कहाँ पर किया गया दोस्तों? इंडोनेशिया में किया गया अठारहवें एशियाई खेलों का आयोजन। इंडोनेशिया की दो सिटी जकार्ता और पालेमबांग में। सबसे पहले एशियाई खेलों का आयोजन कब किया गया था? कब किया गया था सबसे पहले एशियाई खेलों का आयोजन? 1951 में। 1951 में एशियाई खेलों में भारत ने कुल मिलाकर 51 पदक जीते थे, जिसमें 15 गोल्ड शामिल हैं। एशियन गेम्स पे देखिए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लीजिए।
काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में। हाल ही में कौन से एशियाई खेलों का आयोजन किया गया? अठारहवें एशियाई खेलों का आयोजन हाल ही में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अठारहवें एशियाई खेलों में शुभंकर की संख्या कितनी थी? अठारहवें एशियाई खेलों में शुभंकर की संख्या कितनी थी? तीन शुभंकर थे, भिन्न भिन्न, काका और अतुंग। मैं बता चुका हूं आपको पहले। अठारहवें एशियाई खेलों में पदक तालिका में कौन सा देश प्रथम स्थान पर रहा है? पहले नंबर पर रहा है चीन, दूसरे नंबर पर जापान और तीसरे नंबर पर दक्षिण कोरिया। भारत का अठारहवें एशियाई खेलों में स्थान है, कौन सा स्थान है भारत का? आठवां स्थान रहा है। हाल ही में इंडोनेशिया में आयोजित एशियन गेम में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? कुल मिलाकर भारत ने 69 पदक जीते हैं, जिसमें से 15 गोल्ड हैं। ओके, अठारहवें एशियाई खेलों में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? कितने गोल्ड जीते हैं? 15 गोल्ड जीते हैं। अठारहवें एशियाई खेलों में ओपनिंग सेरेमनी में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? कौन थे फ्रेंड्स? नीरज चोपड़ा। भारत ने अठारहवें एशियाई खेलों में सबसे ज़्यादा मेडल किस खेल में जीते हैं? किस खेल में जीते हैं? एथलेटिक्स में। भारत ने एथलेटिक्स में कुल मिलाकर 19 पदक जीते हैं। उन्नीसवें एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? उन्नीसवें एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? हैंगजू में, चाइना में आयोजन इसका किया जाएगा। भारत को अठारहवें एशियाई खेलों में पहला गोल्ड मेडल किस खिलाड़ी ने दिलाया? मैं आपको बता चुका हूं, सबसे पहला गोल्ड मेडल किसने दिलाया था? बजरंग पूनिया ने। पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती प्रतियोगिता में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत की एकमात्र महिला रेसलर जिसने एशियाड खेलों में गोल्ड मेडल जीता है, किसने जीता है? विनेश फोगाट ने। अठारहवें एशियाई खेलों में बॉक्सिंग में भारत को एकमात्र गोल्ड किस खिलाड़ी ने दिलाया है? अमित पंघाल ने एकमात्र गोल्ड दिलाया है बॉक्सिंग में। एशियाड खेलों में भारत की ओर से गोल्ड जीतने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन है? सबसे युवा खिलाड़ी है सौरभ चौधरी। भारत की पहली महिला निशानेबाज जिसने एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीता है, किसने जीता है? राही सरनोबत ने। राही सरनोबत ने 25 मीटर पिस्टल शूटिंग प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है। देखिए फ्रेंड्स, एशियन गेम्स वाला अगर आपने वीडियो देख रखा होगा मेरा, तो आप जल्दी जल्दी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। भारत के किस एथलीट ने अठारहवें एशियाई खेलों में पुरुषों की 1500 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है? किसने जीता है? जिनसन जॉनसन ने। और मंजीत सिंह ने 800 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है। दोनों चीज ध्यान रखिएगा। अठारहवें एशियाई खेलों में मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड किसे मिला है? किसे दिया गया है? रिकाको इकी को। जापान के रिकाको इकी को मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड मिला है और ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी महिला को यह अवार्ड दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। खिलाड़ी सौरभ चौधरी जिन्होंने अठारहवें एशियाई खेलों में स्वर्ण जीता, किस खेल से संबंधित हैं? सौरभ चौधरी जो है वो शूटिंग से संबंधित हैं। निम्न में से कौन सा अठारहवें एशियाई खेलों का शुभंकर है? अप्पू, पेन पेन, काका, दूरी। काका जो है वो अठारहवें एशियाई खेलों का शुभंकर है।
एशियाई खेलों में तेजिंदर पाल सिंह तूर ने भारत को किस खेल में स्वर्ण पदक दिलाए हैं? किस खेल में स्वर्ण पदक दिलाए हैं? गोला फेंक में। गेम्स रिकॉर्ड के साथ में इन्होंने गोल्ड मेडल हासिल करा है। देखिए क्वेश्चन है, हाल ही में गगनयान चर्चा में रहा, इस मिशन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? देखिए फ्रेंड्स, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने स्पेस में मानव को भेजने हेतु काम शुरू कर दिया है। भारत और फ्रांस ने मिशन गगनयान पर साथ मिलकर काम करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। इसरो का यह पहला मानवयुक्त यान मिशन है। गगनयान मिशन के तहत भारत जो है तीन व्यक्ति को अंतरिक्ष में भेजेगा। देखिए फ्रेंड्स।